हलो फ्रेंड्स वेलकम टू एडियो हब ऑनलाइन क्लासेज मैं हूँ जयन दोस्तो इस वीडियो में आप से बात करूँगा कि पुलिस कॉंस्टेबल क्या जो आपका एक्जाम हुआ है रेटन एक्जाम इसके बाद जो फिजिकल एक्जाम होगा उसके लिए आपको कितनी कट चाहिए किसको फिजिकल की त्यारी करना स्टार्ट कर देना चाहिए एक्सपेक्टेड एकदम सटिक कट ओफ आपको बताने वाला हूँ क्योंकि फ्रेंड्स जहां पर भी दो एक्जाम कंड़क्ट करवाए जाते हैं वहां पे सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है कि क्या हमा तो दोस्तों बात करते हैं कि कितने अभ्यारतियों ने फॉरम भरा था तो टोटल 18 लाक अभ्यारतियों ने फॉरम भरा और उसमें से 12 लाक स्टूडेंट ने एक्जाम दिया है सबसे पहली बात तो आपको ये ध्यानक नहीं है कि 12 लाख स्टुडेंट ने एक्जाम दिया है और फिजिकल एक्जाम के लिए 5 गुना अभ्यारतियों को बुलाया जाएगा यानि फिजिकल के लिए 5 गुना एप्रोक्स आपके 22,000 यानि की 22,000 एप्रोक्स आपके 22,000 स्टुडेंट का फिजिकल टेस्ट होने वाला है तो अब मैं आपके सामने कट ओफ की बात करूँगा सभी कटेगरी के कट ओफ के ओपर हम डिसकस करेंगे पहले हम बात करते हैं दोस्तो की जनरल की क्या कट ओफ रह सकती है तो जनरल की कट ओफ की अगर बात करूँ मिनिमम है 112 और मैकसिमम 115 तक इसकी कट ओफ जा सकती है ये बात हमने की है अभी जनरल की उसके बाद मैं बात करूँ O, B, C कटेगरी OBC category की क्या cut off रह सकती है तो 109 से लेकर 113 तक आपकी cut off रह सकती है EWS की बात करूँ तो EWS में friends 101 नंबर से लेकर 107 तक आपकी EWS की cut off रह सकती है SC की बात की जाए SC के अंदर आपकी cut off 93 से लेकर 97 तक रह सकती है और ST की cut off जो है friends वो 90 से लेकर 92 तक रह सकती है तो एक वार और डिसकस कर लेते हैं कि आपकी क्या cut off रहेगी किस नंबर पर आपको physical की त्यारी करना start कर देना चाहिए अगर आप general category से belong करते हैं तो 112 से 115 का नंबर आपका safe zone है आपको physical की त्यारी कर देनी चाहिए फिर हम बात करें OBC की तो OBC में 109 से 113 नंबर अगर आपके बनते हैं तो you have to preparation for physical test उसके बात EWS की बात करें तो 101 से 107 SC category की बात करें 93 से 97 और ST की बात करें तो 90 से 92 marks वालों को जो है physical की त्यारी करना start कर देना चाहिए तो यह वीडियो आपके लिए था दोस्तों अगर आपको अच्छा लगे तो please like comment करिएगा कोई भी doubt है तो next video के अंदर आपके सारे doubt और सारे problems जो है solve कर दी जाएंगे thank you have a nice day bye bye